जय माँ डाट काली भक्तों, आज का जो वीडियो है इन सब भक्तों के लिए है जो अक्सर मुझसे सवाल करते हैं, गुरुजी घर के जो मेन एंट्रेंस है, मुख्य द्वार है, उस पर कौन सी चीज़ें हमें लगानी चाहिए और किस चीज़ से हम अपने घर में धन का भाव जो है, धन का अट्रैक्शन जो है वो खींच सकते हैं। तो किस प्रकार से आप धन का आगमन अपने घर में करा सकते हो ऑटोमेटिक तरीके से, आपके घर में पॉजिटिविटी बनी रहे, धन संपदा की कभी भी कमी ना आए और कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपको मुख्य दरवाजे पे, मुख्य द्वार पे अपनी लगानी चाहिए। तो कहीं आप भी अगर कुछ गलतियाँ कर रहे हो तो भैया सुधार लो और जो चीज़ें मैं बताने जा रहा हूँ ये तुरंत अपने मुख्य द्वार पे लगाना चालू कर दीजिए। गारंटी दे रहा हूँ पैसों से और खुशियों से आपकी झोली भर जाएगी, अन्न और धन के भंडारे भर जाएँगे, जीवन में कभी किसी के आगे झोली नहीं फैलानी पड़ेगी, पैसे नहीं मांगने पड़ेंगे। तो बहुत काम का और बहुत कारागार वीडियो ये है आपके लिए। आप लोगों से निवेदन है बिना स्किप करे पूरा वीडियो सुने, समझें और अगर आपको समझ आ गया तो आप लोगों के साथ, ज़रूरतमंद लोगों के साथ ये शेयर करें और ख़ुद भी इस वीडियो का प्रयोग करें अपने घर के लिए, क्योंकि आप भी चाहते हैं कि आपके घर में सुख समृद्धि की बरसात हो। तो आपको वास्तु के नियमों का पालन करना चाहिए और साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं कि आपके पास धन का अभाव ना हो तो आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से वास्तु के अनुसार कुछ ऐसी चीज़ें अपने घर के मुख्य दरवाजे पे या दरबार पे लगाने से मन चाहा फ़ायदा आपको होगा और जिन्हें लगाकर आप अपने घर का वास्तु ठीक कर सकते हो और धनवान बन सकते हो, करोड़ों अरबों के मालिक भी बन सकते हो। ठीक है, सबसे पहली चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है वो है तुलसी का पौधा। जी हाँ, तुलसी का पौधा औषधि गुना से भरपूर है, ये हम सब जानते हैं और उसके साथ साथ ही ये सनातन धर्म में बहुत ही पवित्र जो है पौधा माना गया है और इसके कई धार्मिक मान्यताएं भी हैं। ऐसा माना जाता है कि भगवान विष्णु को तुलसी बहुत प्रिय है और तुलसी माता को लक्ष्मी का एक रूप और स्वरूप माना जाता है। इसे घर के मुख्य द्वार पर या घर के आंगन में तुलसी का पौधा लगाना बहुत ही शुभ है, बहुत ही ज़रूरी है और मैं तो कहूँगा ये मैंडेटरी होना चाहिए हर सनातनी के घर में कि जिन्होंने भी अभी तक अगर तुलसी का पौधा नहीं रखा अपने घर के आंगन में या घर के फ्रंट में, आप प्लीज़ तुलसी का पौधा ज़रूर रखिए। आपके घर की नेगेटिविटी, आपके घर की नकारात्मक ऊर्जा, आपके घर का दोष और दोष जो भी किसी प्रकार का द्वेष होता है, किसी प्रकार का दोष होता है, वो सब मिट जाता है। इवन मैं आपको ये भी बता सकता हूँ कि अगर तुलसी आप लगाते हैं, आपकी तुलसी आपको खुद बता देगी आपके घर में नेगेटिविटी है कि नहीं है, आपके घर में कोई परेशानी आने वाली है, आपके घर में कोई बीमारी आने वाली है। वो खुद अपनी जो है हरियाली को जो जब वो मुरझाने लग जाती है तो ये नेगेटिविटी का साइन होता है। तो तुलसी को कभी इसीलिए कहा जाता है सूखने नहीं देना चाहिए। आपकी तुलसी अगर सूख रही है उसे तुरंत किसी अच्छे दिन पर देखकर संडे के अलावा आप जल प्रवाह कीजिए और तुरंत उसी दिन अपने घर पे जैसे शुक्रवार के दिन तुलसी का आगमन करवाइए और तुलसी को, तुलसी माता को फिर से एक बार उगाइए और उसमें एक चुनरी ज़रूर ओढ़िए और साथ ही साथ जो चूड़ियाँ होती है लाल रंग की, वो ज़रूर उनको अर्पण कीजिए और धूप दीप तो ज़रूर कीजिए। कहते हैं जिस घर में शाम के समय घी का दीपक तुलसी के आगे चलाया जाता है, तुलसी के क्यारे में जलाया जाता है ना, उसमें उसके घर पे कभी धन की कमी नहीं होती, अन्न धन के भंडारे उसके भरे रहते हैं और नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव उसके घर से नष्ट होता जाता है। उसी के साथ साथ अगली जो चीज़ है वो आपको ध्यान रखनी है स्वास्तिक का चिन्ह। जी हाँ, सनातन धर्म में स्वास्तिक के जो चिन्ह है उसको भी बहुत ही शुभकारी माना गया है। हिंदू धर्म में कोई भी शुभ कार्य करने से पहले स्वास्तिक के चिन्ह को चंदन, कुमकुम, सिंदूर, हल्दी से बनाया जाता है। ये मंगल का प्रतीक माना जाता है और इसको मुख्य द्वार पर बनाने से ग्रह दोष दूर होते हैं और माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है और साथ ही साथ आपके घर में धान की कमी नहीं होती। तो धन धान्य से बरकत होती रहेगी और जो नेगेटिव एनर्जी होगी वो अपने आप नष्ट हो जाएगी। मंगल का अगर किसी पे दोष है तो उसका कुप्रभाव आपके अंदर या आपके घर पे नहीं पड़ेगा और किसी प्रकार का अगर वास्तु दोष है अग्नि कोण को लेकर तो वो प्रभाव भी आपको कहीं हद तक बचा देगा, है ना। तो स्वास्थ्य के चिन्ह का आपने बिल्कुल ध्यान रखना है बताई हुई विधि विधान से। अगली जो चीज़ है वो है शुभ लाभ का निशान। जी हाँ, शुभ लाभ का निशान आपको ध्यान रखना है। अब जब मैं बात कर रहा हूँ शुभ लाभ की, तो शुभ लाभ जैसा कि नाम है, इस निशान को अंकित करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार आता है और आपके सारे रुके हुए कार्य होने लग जाते हैं। इससे नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। घर के मुख्य द्वार पर इस चिन्ह को अंकित करने से परिवार में सुख समृद्धि बनी रहती है और माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा आपके परिवार पर बनी रहती है। अगर आपके घर पे, आपके परिवार के सदस्यों पे माँ लक्ष्मी की कृपा है ना, तो आपको कोई किसी चीज़ में हरा नहीं सकता, कोई किसी चीज़ में नकारात्मकता आपको परेशान नहीं कर सकती और नेगेटिव चीज़ें आपको छू नहीं सकती, क्योंकि जहाँ पर पैसा होगा, जहाँ पर धन होगा, तो आप हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन अपना निकाल सकते हैं। तो ये जो कारागार चीज़ें हैं वास्तु के नियम अनुसार अगर आप अपने घर पे कर लेते हैं तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ आधी से ज़्यादा नेगेटिविटी, आधी से ज़्यादा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन यहीं पर हो जाता है। अगली जो चीज़ है वो ध्यान रखना है शमी का पौधा। आपने कई बार सुना होगा शमी के पौधे को लेकर कि शमी के जो पौधे को बहुत ही शुभ माना जाता है और पौराणिक कथाओं में भी इसके उल्लेख मिलते हैं कि ऐसा माना जाता है कि शमी का जो पौधा है ना, वो घर के मुख्य द्वार पर लगाने से माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा आपके परिवार पर बनी रहती है और घर में पैसों की कमी कभी नहीं रहती है। शमी के पौधे में देवताओं का वास माना जाता है, शनिदेव की कृपा मानी जाती है। कहते हैं कि प्रत्येक शनिवार या हर शाम को अगर आप शमी के पौधे के नीचे भी एक दिया प्रज्वलित करो तो शनि दोष से, साढ़े साती से और ढैया से आप बचे रहते हो। आपके घर पे कोई संकट बाधा नहीं आती, कोई कोई भी कार्य में अड़चने आ रही है, अड़ंगा लग रहा है, वो चीज़ों से आप मुक्त हो जाते हो और कई तरीके की नेगेटिव एनर्जी से आप मुक्त रहते हो। तो शमी का पौधा आपको घर के आंगन में ज़रूर लगाना चाहिए। वहीं मैं बात करूं अगली चीज़ की, वो है मनी प्लांट। जी हाँ, ये तो हर किसी घर में वैसे देखने को मिलता है और मनी प्लांट को लेकर एक खास बात बताने जा रहा हूँ आपको। जो मनी प्लांट के पौधे को घर के मुख्य द्वार पर लगाने से धन की कमी नहीं होती है। इस पौधा जो है, ये जो पौधा है, इसको ये धन को आकर्षित करने वाला माना जाता है। साथ ही इसमें भी माँ लक्ष्मी का वास माना जाता है। इस पौधे को लगाने के बाद एक बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि इसकी टहनियाँ ज़मीन को ना छुएं, यानी कि कभी भी ये नीचे की ओर नहीं झुकना चाहिए मनी प्लांट। आपका टेढ़ा मेढ़ा नहीं होना चाहिए, तो सीधा इसकी बेल जाए और बिल्कुल एक सपोर्ट में चलती जाए। ये ना हो कि ज़मीन की तरफ आपकी ये मनी प्लांट की बेल आकर्षित हो रही है। अगर ये इस तरीके से झुकेगी तो आपका पैसा जो है वो बीमारी में जाएगा या पैसा आएगा ही नहीं और कैश फ्लो आपका बंद हो जाएगा और पैसों की दिक्कत, पैसों से रिलेटेड आपकी परीक्षाएँ शुरू हो जाएंगी। तो आपके घर में भी अगर मनी प्लांट नीचे की ओर जा रहा है तो ध्यान दीजिए, उस पर अच्छा से कुछ सपोर्टिंग सिस्टम लगाइए ताकि वो बेल अच्छे से सपोर्ट होके अच्छा प्रोग्रेस करे, मतलब ऊंचाई पे छुए ना कि नीचाई पे, ठीक है। और इस पे आप चाहो तो शुक्रवार के दिन इसके गमले में या जहाँ पर आपने उगाया उसके आसपास एक मौली धागा बांध दे, उसमें दो गिठाक बांध दे और ये प्रत्येक शुक्रवार आप चेंज करते रहें तो ये भी बहुत सुखमयी होता है और माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है, अंदर के भंडारे आपके भरे रहते हैं और पैसों से रिलेटेड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको मिलने लगता है, ठीक है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करते हुए इस पे जल अर्पित ज़रूर करें, ठीक है। रोज़ सुबह कर सकते हैं आप, थोड़ा सा जल डालना है आपने। अगली जो चीज़ है आपने ध्यान रखनी है, लक्ष्मी जी के चरण चिन्ह। आप अपने घर के मुख्य द्वार पर जो परमा लक्ष्मी के चरण चिन्ह हैं उनको रखें। इसमें घर से धन संपदा की जो कोई भी कमी, आपकी परेशानी दूर हो जाएगी और कोई भी कमी नहीं होगी। और जो माँ लक्ष्मी के चरण चिन्ह को लगाना खुद में ही एक बहुत शुभ कारागार उपाय माना गया है कि स्वयं माँ लक्ष्मी का जो है आगमन हो रहा है आपके घर में, इस तरीके से अंदर की तरफ आप लगा सकते हैं। इससे नकारात्मकता भी दूर रहती है और परिवार में सकारात्मक ऊर्जा का संचार बना रहता है। तो माँ लक्ष्मी का जो चिन्ह है, जैसे अक्षय तृतीया आती है, किसी भी शुक्ल पक्ष के प्रथम शुक्रवार या फिर दिवाली के समय या धनतेरस के समय पे आप ज़रूर लगाएं। ये बहुत शुभकारी होता है, उस समय बदल के आप नए लगाएं तो ये बहुत आपको मैं गारंटी दे रहा हूँ, माँ लक्ष्मी आपके घर में ज़रूर आएगी, आगमन करेगी, आपके घर में धन धान्य से अन्न धन के भंडारे भर देगी। और जो भी पैसों से रिलेटेड प्रॉब्लम है ना, जब आप चिन्ह लगाएं तो अपनी इच्छाएं ज़रूर बोलें और उनको गंगा जल से थोड़ा सा स्नान करा दें। देखिए आपको कितना कारागार उपाय बता रहा हूँ, आपके घर में पैसों से रिलेटेड कभी प्रॉब्लम नहीं रहेगी, उन्नति होती जाएगी, तरक्की होती जाएगी और नेगेटिविटी खत्म हो जाएगी। जो अगली चीज़ है वो है गणेश जी की मूर्ति। घर के मुख्य द्वार पर गणेश जी की मूर्ति लगाने भगवान की दया दृष्टि आपके घर पर बनी रहती है, ठीक है, तथा आपके जो कार्य हैं उसमें सफलता मिलती है, सुख समृद्धि और तरक्की हमेशा आपके साथ बनी रहती है। और साथ ही साथ इसलिए भगवान गणेश की प्रतिमा जो है आप मुख्य द्वार पर ना लगाएं, अपने घर के जो ड्राइंग रूम है वहाँ पर आप लगा दें, ये बहुत शुभ माना जाता है। जैसे शुक्ल पक्ष के प्रथम बुधवार के दिन भगवान गणेश की पूजा अर्चना करके, ध्यान करके आप ये चित्र या फ़ोटो या फिर मूर्ति आप ज़रूर लगाएं। उनको एंट्री पे द्वारपाल की तरह ना रखें, वो थोड़ा सा नेगेटिव हो जाता है। और हमेशा ऐसे रखें कि उसके पीछे या तो दीवार हो या तो पिलर हो। कहते हैं कि जो दरिद्रता है उनके पीछे रहती है, तो भाई आप अगर इस तरीके से लगाओगे कि एंट्री में फेसिंग उनकी बाहर रहेगी और पीछे आपकी दरिद्रता रहेगी, तो घर के अंदर दरिद्रता दिखा रहा है और बाहर आपकी पॉजिटिविटी दिखा रहा है। तो ये चीज़ का आपने ध्यान रखना है और इस तरीके से गणेश जी की मूर्ति आपने लगानी है। और ऐसी और ख़ास जानकारी के लिए ना प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ता, ताकि आपको टाइम पे पता चल सके कि मेरे वीडियोस कब आ रहे हैं आपके पास। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करें, कमेंट पे जय माता दी ज़रूर लिखें और दरबार से बने रहें। सभी भक्तों को जय माता दी, जय माँ डाट काली।